दोस्तों, सुशांत सिंह राजपूत साहब के केस में जिस तरह भारत सरकार की तीन बहुत बड़ी टीमें सीबीआई, ईडी और एनबीआई लगी हुई है, उससे मुझे ही नहीं पूरे देशवासियों को इस बात का यकीन है कि आने वाले कल में बहुत जल्द इस केस का निपटारा होगा और ये सामने आएगा ये हत्या थी या आत्महत्या। और अगर आत्महत्या थी तो उसके कारण क्या थे, किन की वजह से ये आत्महत्या की गई, तो उनको भी बख्शा नहीं जाएगा। आत्महत्या के लिए उकसाने वालों को जो सज़ा कानून ने मुकर्रर कर रखी है उससे उन्हें दो चार होना पड़ेगा, और अगर ये हत्या थी तो उससे भी गुनहगार बच नहीं पाएंगे। सीबीआई, ईडी और एनबीआई की टीम बहुत ही जोर तोड़ से इस केस में लगी हुई है। और इसका सबसे अच्छा पहलू ये, इन्होंने अभी तक न महाराष्ट्र की पुलिस पर उंगली उठाई, उनसे जो कागज़ चाहिए थे उन्होंने ले लिए, और न मुंबई की फिल्म इंडस्ट्री पे उंगली उठाई, बल्कि इससे कनेक्टेड जो जो लोग हैं उनके मुतालिक उन्होंने बात की। लेकिन इसका एक दुखद पहलू ये भी है कि मीडिया हाथ धोकर महाराष्ट्र की पुलिस के पीछे पड़ी हुई है। ये सवेरे से लेके शाम तक इनका एक ही काम होता है, महाराष्ट्र की पुलिस को कोसना, जो कि आज पूरे हिंदुस्तान में नंबर एक मानी जाती है। इस तरह पुलिस कर्मियों को कोसना, पुलिस की निंदा करना, इससे वहाँ के जो महाराष्ट्र में या मुंबई में जो लोग रहते हैं उनका मनोबल भी टूटता है और पुलिस की छवि भी ख़राब होती है और उनका भी हौसला टूटता है, जिससे जिससे उनके परिवार के लोग, पुलिस वाले सभी लोग आहत होते हैं। आप और हम पूरा देश जानता है कि महाराष्ट्र की जो पुलिस है वो कितनी मुस्तैदी से अपना काम करती है, अपने फ़र्ज़ के प्रति कितनी वो समर्पित है। अगर सुशांत सिंह राजपूत के केस में कोई पुलिस लगी हुई थी तो सारी पुलिस तो थी नहीं, दो चार पाँच दस बीस पचास लोग रहे होंगे। तो आप दस बीस पच्चीस पचास लोगों के लिए पूरी महाराष्ट्र गवर्नमेंट की जितनी पुलिस है सबके ऊपर कैसे उंगली उठा सकते हो? आज छब्बीस ग्यारह में जो हमला हुआ या जो होट जो बम कांड हुआ, होटलों को उड़ाया गया, या अभी कोविड में कितने पुलिसकर्मी शहीद हुए, कितने पुलिसकर्मी मारे गए, तो आप उन उन सबको एक जाने अनजाने आप सब उनको उन सबको कोस रहे हो। ये गलत बात है, ऐसा होना नहीं चाहिए। आप सोचिए उनके परिवारों को कितनी तकलीफ होगी जिनके लोग इन सब हादसों में मारे गए या शहीद हुए हैं। आप पूरी पुलिस को, आज बॉम्बे मैं भी साल में कम से कम छः सात महीने बॉम्बे रहता हूँ, मैंने भी देखा है बॉम्बे की पुलिस कितनी फास्ट है। मैं ये नहीं कहता हूँ इस केस में वो लोग पता नहीं क्या दबाव रहा क्या नहीं रहा, कौन जानता है इस बात को, लेकिन आप चंद पुलिसकर्मियों के लिए पूरी पूरी पुलिस कौम को, पूरी बिरादरी को आप कोस नहीं सकते हो।
ये गलत चीज़ है और सरकार को, बल्कि भारत सरकार को इस पर रोक लगानी चाहिए। मीडिया के जो मन में आए वो कह दे। अब आइए दूसरी बात, फिल्म इंडस्ट्री। ये फिल्म इंडस्ट्री के पीछे हाथ धो के पड़े हुए हैं। इनके ख्याल से कि फिल्म इंडस्ट्री में सिर्फ चासा, चरस, गांजा, अफीम, शराब और सेक्स यही और कुछ है ही नहीं फिल्म इंडस्ट्री में। ये क्या बात हुई? ये तो कोई चीज़ नहीं है कि आप एक कोई केस चल रही है सीबीआई और ये इनकी टीम भी ये बात नहीं कह रही है। ये सिर्फ उनसे मुतल्लिक जो लोग हैं, इन उनसे जिनके ताल्लुकात हैं उनके विषय में चर्चा कर रही है और मीडिया पूरी फिल्म इंडस्ट्री को घसीट लेती है। आ का मतलब ये जितनी भी तस्वीरें बनती है, चाहे वो शोले बनी हो या मदर इंडिया या मुग़ल आज़म या धोनी या आज जो फिल्में बन रही है, उन वो कैमरा मैन डीओपी जो है वो चरस गांजा अफीम पीकर उस अपना कैमरा हाथ में लेता है। डायरेक्टर जो है वो भी चरस इन सब चीज़ों का सेवन करके डायरेक्शन देता है। एक्टर ये सब चीज़ खा पी के एक्टिंग करते हैं। और मेरे ये बात समझ में नहीं आ रही है, आप मतलब सारी फिल्म इंडस्ट्री को घसीट रहे हो एक ही चीज़ के अंदर। आप जाइए पेज थ्री पार्टियों में, कलकत्ता, दिल्ली, बम्बई, मद्रास, चेन्नई, कई जगह है जहाँ पेज थ्री पार्टियाँ हैं, जहाँ एक से एक बढ़ के केस हो रहे हैं, एक से एक बढ़कर न जाने क्या क्या वहाँ हो रहा है। वासना के इतने नंगे नाच होते हैं, वहाँ भी गांजा, अफीम सब कुछ होता है। आप जाइए छापेमारी, अच्छे अच्छे घर के लड़के लड़कियाँ बुजुर्ग तक उनमें शामिल है। आप इंडस्ट्री के पीछे इस तरह है, इंडस्ट्री बड़ी अच्छी इंडस्ट्री है ये। हिंदुस्तान में जब कभी भी कोई इंसानी मसला या मरहला दरपेश आया, या हिंदुस्तान में जब कभी भी कोई आस, आफत, आसमानी आफत या मुसीबत आई है, इस इंडस्ट्री के मुख्तलिफ गिरोह ने बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया है, लोगों की मदद की है, सरकार की मदद की है, नेपा में जाके जवान जवानों का मनोरंजन किया है। और आप मीडिया वाले, मीडिया पे रोक लगना बहुत ज़रूरी है। इनके मुंह में जो भी जो भी मीडिया के कारण ठीक आज कोई भी चीज़ हाईलाइट होती है, चाहे जेसी का हत्याकांड हो, चाहे तंदूर कांड हो, या आरुषि हो, या अभी जो सुशांत सिंह रहा उसमें ठीक है मीडिया करती है अपना रोल, लेकिन अवाम का बहुत बड़ा हाथ है। अवाम जागता है, वो आवाज़ उठाता है तो मीडिया को आना पड़ता है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आप सारी बिरादरी को एक साथ लेके कोसना स्टार्ट कर दो। तो मेरी महाराष्ट्र सरकार को कि पुलिस को इस तरह से कोसे जाने के लिए और फिल्म इंडस्ट्री को इस तरह बदनाम जो किया जा रहा है उसके लिए भारत सरकार से गुजारिश है। बल्कि मैं सबसे कहूँगा इस तरह के वीडियो बना के वायरल करें कि इन सब पे मीडिया कर्मियों पे रोकथाम लगाए और इनको कंट्रोल में रखे। नमस्कार।